जटपट दुकान, स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तर बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की, खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान बिनौला खल की कीमतों में लगातार तेजी कायम है बिनौला खल में वायदा और हाजिर दोनों में अच्छी तेजी देखने को मिल रही है दरसल इस बार कपास के बीजों की किलत देखने को मिल रही है जिससे कपास खली यानि की बिनौला खल के उत्पादन में कमी देखनी गई है बिनौला खल के उत्पादन में इस बार लगबग 10-15 फिसदी की कमी देखने को मिली है जिससे बिनौला खल की कीमतों को सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है जानकारों के अनुसार, कपास की कीमतों में तेजी का असर भी बिनौला खल की कीमतों पर देखने को मिला है पशुओ को खिलाने के काम आने वाले हरी और सुकी घास की कीमतों में इजाफा हुआ है सोयबीन के छिलके पर भी अब 5 फीर्दी GST लगना शुरू हो जाएगा जिससे डेरी और पोल्टरी उद्योग में पशुओ के आहार की कीमते बढ़ जाएंगी और उतपाद महंगे होंगे इसका असर दूद और चिकन की कीमतों पर भी देखने को मिल सकता है डेरी और पोल्टरी उद्योग से बिनौला खल की डिमांड निकल सकती है डिमांड बढ़ने से भी बिनौला खल की कीमतों में तेजी देखने को मिली है और आगे भी बिनौला खल की और डिमांड देखने के असार है विनौला खल ने साल 2021 के आखरी कारूबारी सब्ताह के आखरी कारूबारी दिन लगबग 31 सो के करीब की क्लोजिंग दी थी ये क्लोजिंग लगबग वही लेवल है जो हमने 2021 के लोकडाउन के दोरान देखा था बजार फिर से उनी कीमतों पर कारूबार कर रहा है 2022 के पहले कारूबारी सब्ता के दोरान विनौला खल का जन्वरी वायदा 398 कस्तर दिखा चुका है वही फरवरी वायदा 32 के पार निकल चुका है मही बाजार के जानकार मोतिलाल औस्वाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा के मताबिक बिनौला खल में आगे तेजी जारी रह सकती है साल 2022 में बिनौला खल काफी शांदार रिटन देता नजर आ सकता है साल 2022 में बिनौला खल की कीमते नए उच्छ स्थर पर जाती नजर आ सकती है अमित सजेजा के मताबिक बिनौला खल की कीमतें 2022 की पहली तिमाही में 3400, 6 महीने में 4000 और एक साल में लगवब 4400 का स्थर दिखा सकती है वीरिट पोर्ट, मारकेट टाइम्स, टीवी अमित सकती है